अब हम बात करते हैं Do and Don'ts of email marketing campaign सबसे पहले जो हम अपनी subject की heading लिख रहे है भाई हम उसको थोड़ा छोटा लिखेगे क्योंकि एक limit है उसके बाद वो कटना शुरू हो जाएगा हमको कोशिच करने हैं 5-6 word के अंदर हम जो बताना चाहरे है जो भी चीज हमारे mail के अंदर है वो चीज सामने वाले को समझ में आ जाए उसके बाद जो हम अपना mail के अंदर body लिख रहे है उसके अंदर जो starting के words है ना उसको भी आप थोड़ा descriptive लिखेगे उसका मतलब क्या होगा जैसे अपने Gmail खोला होगा Gmail क्या दिखाता है body का थोड़ा सा text भी उपर दिखाता है और वही body का text पड़की हमको decide होता है कि हमको उसपे click करना है या फिर नहीं करना अगर वो body का text थोड़ा सा appealing होगा तो chances यह में click कर लूँगा ना तो इस चीज को हम कहते है pre-header text तो pre-header text का use करना है और वो appealing लिखना है चोटे fonts नहीं लिखने है ज्यादा links नहीं दालने है links की जगा हमको button दालने है बड़े बड़े call to action रखना है जो हमने inverted triangle के बारे में बात करी थी inverted triangle वाली approach को follow करना है क्या हम GIF use कर सकते हैं हम GIF use कर सकते हैं पर बात यह हमारी जो email वाला mail जा रहा है उसका aim क्या है अगर हम चाते हैं सामने वाले में amusement trigger हो कि भाई सुटी आ रही है बच्छों की चलो vacation में चलते हैं करते हैं वो करते हैं ये इस type की चीज़ है तब तो ठीक है पर अगर मैं कहा रहा हूँ को join my digital marketing course it will change your life इसके अंदर ऐसा एक GIF लगा दी कोई फाइदा नहीं है ना इससे कुछ life में किसी के change नहीं आने वाला अगर मैं कोई खानी की चीज़ बेज रहा हूँ मैं burger बेच रहा हूँ यह मत करना कि video directly upload कर दी एक छोटी सी वीडियो का भी आजकल 200-200 MB का size हो जागा अगर 200-200 MB वाली आप file को upload करके सबको email बेच दो के तो क्या होगा सारे के सारे bounce हो जाएगे click betting बिल्कुल भी नहीं करना हमको यह नहीं करना बस हमको click करवाना है अगर हमने clickbait की उस बंदे ने देखा अंदर कुछ नहीं निकला तो वो क्या करेगा unsubscribe अब भाई हर बंदा वेला नहीं बैठा आप बंदे को कट्टे कट्टे भरके text दाल सकते हमको on the point बात करनी है to the point बात करनी है जो उस बंदे को हमने बताना है वो बताना है कम से कम शब्दों के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ कि भाई मेरे एक नए offer चल रहा है जाप है 20% आपको offer कर सकता हूँ उसके लिए मैंने आपको पूरी कहानी बता दी मैं जब छोटा होता था तब मेरे को बहुत दिक्कात आती थी कपड़े लेने के लिए हमारे लिए 10-15% भी बहुत matter करता था और आज मैं काम कर रहा हूँ तो मैं आपको 20% offer करना चाहता हूँ क्योंकि मैं चाहता नहीं कि वो बचपन के मेरे दिन आप भी जेले यह वेल नहीं कहानी है क्या दालना है मैं सीधी से मैं कहानी ले सकता हूँ कि मैं 20% offer करना यह कूपन है बात खता हम यह आपे क्लिक करो game over देखी subject एक ऐसी शीज है जिसके अंदर हम कुछ भी ले सकते हैं कोई भी emoji दाल सकते हैं कुछ भी दाल सकते हैं Hashtag and M% जो दालना हो दालो अच्छा subject आपको एक weird सा अगर कुछ subject दिखे तो क्या होगा Open me Please don't open me This will change your life ना मदार यह है Join my team for free Become a digital marketing wizard Explore new opportunities in your existing job The best way to grow your business इस तैब की चीज़े ले सकते हैं वो आपके दिमाग के उपर है आपकी strategy के उपर है जैसे मैंने आपको बताया था ना blog के top लिखने के तरीके किया है किस तरीके साब blog के heading लिख सकते हो वही blog वाली series को आप follow करके यहाँ पर भी काम कर सकते हैं वही same strategy follow करनी है हमको अपनी subject line और pre-headed text के अंदर हमको जारा सारा कोशिश करनी है हमको conversational बात करनी है you, I का use करना है जासा है you करना है यह मत नहीं बोलना कि भाई मेरी company मैं, मैं, मैं बादशाव है बादशाव हमको सामने वालों को ज्यादा problem के बारे में बताना है कि आपको यह problem आती है हमारे पास यह solution आ जाईए अब यह मत करना कि भाई में को तो pretty email बनाना है हमारी website हो सकती है जो कि अच्छी देखे बंदा देखे ओहो कितनी अच्छी website है पर email के अंदर pretty होना जुरूर नहीं है वो अच्छा होना जुरूर नहीं है वहाँ पे हमको जो चीजे दालने जो टेक्स दालनी है वो concrete रहेगे call to action के साथ में अगर कोई हमारा email खोलता है उसको खोलता ही सारे के सारे answer मिल जाना है यह को करना क्या क्या करना है यहाँ पे हमको images कटे बरके दालने की जूरूरत नहीं है यहाँ पे हमको videos कटे बरके दालने की जूरूरत नहीं है यहाँ पे हमको text भी कटे बरके दालने की जूरूरत नहीं है यह भी नहीं है कि हम red text दालेगे orange text दालेगे blue text दालेगे इतनी भी कोई जूरूरत नहीं है हमको कोशिश करना है जो हमारा aim है जो हमारा main aim चल रहा है हमको उसको अपनी email के दर deliver करना है बात खता हूँ best time क्या होता है कई लोग कहते है कि भाई सुबह बेज़दो कई लोग कहते है रात को बेज़दो कई लोग कहते हैं कोई fix time नहीं होता कि वो best time है आपको क्या करना पड़ाईगा मान की चलिए अगर मैं 100 बंदों को email है मैं उनको 10 group के अंदर बाट दूँगा अब क्या करूँगा एक group को मैं सुबह 10 बजे एक को 12 बजे एक को 2 बजे एक को 4 बजे एक को 6 बजे एक को dash बजे एक को dash बजे ऐसे से करके hit and try करके देखूँगा उसके बाट जब हमने starting में बात करी थी किस तरीके से evaluate करते है हम अपने campaign को evaluate करके देखेगी evaluation से हमको बता लाएगा कि भाई कौन सा better है उससे हमको answer मिल लाएगा कौन सा time हमारे लिए best है फिर हम क्या करेगे जो 10 group थे इसके अंदर top 4 को select कर लेगे फिर top 4 के time पे बेज़ के देखेगे इन सब को उसके बाद check करेगा कौन सा best है उसके बाद check करेगा कौन सा best है आखिरकान हमारे पास एक best आ जाएगा उस time पे बेज़ देगे अब कौन से दिन पे बेज़ना चाहिए कई लोग क्याते है Saturday night को अगर मैं किसी को mail वेज़ू अभी Saturday को वो अपने ओफिसे थक वक्त के आया है और उसको कुछ खोलना है उसने email कोल के देखा वो शाम को free है उसने email कोला और उसको कुछ call to action देखा कि हमने आपके लिए खाने वाले रेस्टों के अंदा 40% discount दिया है प्लीज आईए और खाईए और आप बताईए कि कैसा है तो chances यह है वो भाई थका होगा वो अपनी वाइव से बात करेगा या अपने घरवालों से बात करेगा चलो खाने के लिए चलते है शादी वादी नहीं हो रखी हो तो अपने दोस्तों से बात करेगा या मेरे पास 40% discount coupon आया चलते है एक्जामपल देता हूँको foodpanda का foodpanda का अकसर मेरे पास mail आता है कि यह discount coupon है यह discount coupon है और क्या होता जब coupon का discount आता है chances ही होता है कि मैं product लगी लेता हूँ उनसे माल वंगाई लेता हूँ